दोस्तों, बहुत सारा फ्रेंड का एक ही रिक्वेस्ट है कि CCM के ऊपर ऐसा एक वीडियो बनाइए कि जहां से हम लोग बिल्कुल शुरुआत से काम सीख सकते हैं। आपका वीडियो हम लोग देखते हैं और क्लीन हम लोगों को समझ में आता है। हम लोग CCM में काम कर रहे हैं दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल से, लेकिन अभी भी हम लोगों के मन में बहुत सारा डाउट भी है और आपका जब वीडियो देखते हैं तब हम लोगों का क्या होता है, डाउट क्लियर होता है और एक एक पॉइंट के बारे में पता चल जाता है। तो शुरुआत में दोस्तों मैं एक बात आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि CCM में पीएलसी रूम में एसी का हवा खाते खाते अगर दिन भर बैठे रहते हैं तो आपका जो खुद का लाइफ है वो बर्बाद हो जाएगा। हर रोज़ आपको कुछ ना कुछ नया नॉलेज और एक्सपीरियंस बनाना है, तभी आपको लाइफ टाइम काम पे आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। और जब आप मेरा वीडियो देखते हैं तो ऑटोमेटिक आपके अंदर में डाउट आ जाता है। अब किस तरह से डाउट आता है इसी वीडियो में आपको सारा पॉइंट पता चल जाएगा। और जब आप प्रैक्टिकल में मिला के देखिएगा तो देखिएगा सेम टू सेम आपका मैच हो जाएगा। जब आप CCM में काम कर रहे हैं तो सबसे पहले आपका क्या ज़रूरी है कि CCM का जो बेसिक नॉलेज है वो बहुत अच्छा होना चाहिए। अगर आप अपना बेसिक नॉलेज बहुत अच्छा बना के रखिएगा तभी आप लाइफ टाइम जब प्रैक्टिकल में काम करिएगा तो कुछ दिक्कत नहीं होगा। इस जगह में दोस्तों हम लोग बोलते हैं CCM. CCM का फुल फॉर्म होता है continuous casting machine, लगातार ढलाई करने वाला मशीन। इसको आप कंटिन्यू चला सकते हैं। देखिएगा जहाँ पे कंटिन्यू casting है वो लगातार लेडल पे लेडल आता रहता है, इसीलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, लगातार ढलाई करने वाला मशीन। अभी फर्स्ट टाइम जब आप CCM में काम कर रहे हैं, चाहे आप हेल्पर है, इलेक्ट्रीशियन है या इंजीनियर है, तो सबसे पहले आपको कहाँ पे जाना है ना, पाम हाउस में जाना है। और पाम हाउस में जाके बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट आपको फॉलो करना है कि ये जो आपका पाम हाउस में जितना सारा मोटर है, ये सारा मोटर का नाम क्या है और इसका काम क्या है। तो इसमें आ जाता है आपका primary, secondary, cooling tower, scale feed. ये जो चार गो मोटर है, तो ये चारों जो मोटर है इसका काम क्या है। तो इस जगह में जब आप अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बनाइएगा तभी देखिएगा बहुत सारा डाउट आ जाएगा। जब आप किसी कंपनी में CCM के ऊपर इंटरव्यू देने जाइएगा तो आपसे प्राइमरी, सेकेंडरी, कूलिंग टावर या स्केल फिट या और भी जो आपका देखिएगा mould oscillation, withdrawal entry, exit, DRT, PCRT, बहुत सारा मोटर रहता है। ये सब कितना किलोवाट का रहता है, इसीलिए आपको पहले क्या करना है, हर मोटर का नेम प्लेट का फोटो खींच लेना है और आपके पास जो डायरी है उसमें नोट करके रख लेना है। जब आप इंटरव्यू देने जाइएगा तो आपको सिर्फ एक एक मोटर के बारे में एक बार एक्सपीरियंस बना लेना है। एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन जब देखिएगा ऑटोमेटिक आपको पता चल जाएगा कि प्राइमरी में कितना किलोवाट का मोटर है, सेकेंडरी में कितना किलोवाट का मोटर है। तो ये तो हो गया आपका एक प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस। इसके साथ प्राइमरी का जो मोटर है वो आपका सॉफ्ट स्टार्टर से चल रहा है या स्टार डेल्टा से चल रहा है या डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर से चल रहा है, तो इसमें कितना कितना का कॉन्टेक्टर लगा हुआ है और जो आपका थर्मल ओवरलोड रिले है या डीएमपीआर है, तो ये हमारा कितना में सेटिंग है और इसका कैलकुलेशन किस तरह से किया जाता है। अभी अगर आप इस वीडियो को अच्छा से देख रहे हैं तो बहुत सा डाउट जो है आपके मन में आ गया और आपको ये भी पता चल गया है कि हमने कौन-कौन सा एक्सपीरियंस बना के नहीं रखे हैं। तो पहले जब आप बेसिक नॉलेज बनाइएगा, सिर्फ पीएलसी रूम के अंदर में घुस के एसी का ठंडा हवा का लेने से कभी भी एक्सपीरियंस नहीं बनेगा। आपको पहले बाहर बाहर का एक्सपीरियंस बनाना है, इसके बाद आपको अंदर का एक्सपीरियंस बनाना है। तो इस जगह में आ जाता है दोस्तों, पहले आपको पाम हाउस में जाना है और जितना सारा पॉइंट बताया हूँ ये सब पॉइंट फॉलो करके अच्छा से अपना प्रैक्टिकल नॉलेज बना लेना है। इसके बाद सीधा आ जाना है आपको हाइड्रोलिक रूम पे और हाइड्रोलिक रूम में एक एक पॉइंट को अच्छा से फॉलो करना है। जैसे हाइड्रोलिक का जो मोटर है वही सेम टू सेम है, कितना किलोवाट का मोटर है और किस तरह से चल रहा है। हाइड्रोलिक में जो आपका सोलेनॉइड वाल्व है, जैसे रिसीवर हो गया, डेमीबर हो गया, स्टेनर हो गया, ये सब काम किस तरह से करता है। जब आपका हाइड्रोलिक का मोटर रहता है, इसके साथ जो आपका सोलेनॉइड वाल्व रहता है, ये सोलेनॉइड वाल्व में कितना सप्लाई है, 24 वोल्ट डीसी है या आपका 240 वोल्ट एसी है। ये सब जो प्रैक्टिकल नॉलेज है, ये जब तक आप हाइड्रोलिक रूम में जाके अपने से देख के एक्सपीरियंस बनाइएगा नहीं, तब तक आपका प्रैक्टिकल नॉलेज बनेगा नहीं। अब ये हाइड्रोलिक मोटर जो है वही सेम है, डॉल स्टार्टर या स्टार डेल्टा या वीएफडी या सॉफ्ट स्टार्टर किससे चल रहा है, इसका भी नॉलेज बनाना बहुत ज़रूरी है। और जो जो बेसिक नॉलेज के बारे में हम बता रहे हैं, आप जब तक प्रैक्टिकल में मिला के देखिएगा नहीं, कभी भी आपका प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बनेगा नहीं। और जब आप इंटरव्यू देने जाइएगा, अंदाज में गोली मारिएगा, वो लग भी सकता है, नहीं भी लग सकता है।
इसके बाद आपको देखना है कंप्रेसर कि जो आपका कंप्रेसर रूम है वो कंप्रेसर में कितना किलोवाट का मोटर है और जो पीएलसी सिस्टम है वो कौन सा पीएलसी है। और पीएलसी के ऊपर हमने एगो वीडियो भी बनाए हैं कि मॉड्यूलर पीएलसी क्या होता है और कॉम्पैक्ट पीएलसी क्या होता है, उस वीडियो को देख लीजिएगा तो और बेटर आपका एक्सपीरियंस हो जाएगा। क्योंकि जब आप प्रैक्टिकल में CCM में काम कीजिएगा तो दो तरह का आपको मिलेगा, एक होता है आपका मैनुअल मशीन और एक होता है आपका पीएलसी। तो आगे जिस तरह से आप लोग रिक्वेस्ट करते हैं देखिएगा उसी तरह से धीरे-धीरे मैं वीडियो बना देता हूँ कि जब आप प्रैक्टिकल में काम करिए तो आपको काम सीखने में कुछ भी दिक्कत ना हो। जब आप कोई जगह में या किसी कंपनी में इंटरव्यू देने गए हैं तो इंटरव्यू में क्या-क्या क्वेश्चन पूछता है इसके बारे में भी बता देता हूँ। अगर आप वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं तो आपका खुद का गलती है, कभी भी ये नहीं बोल सकते हैं कि ये सब जो इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है आपने हम लोगों को बताए नहीं है। और ज़्यादातर व्हाट्सएप में मेरे पास इसी टाइप का मैसेज आता है कि सर कल हमारा टाटा में इंटरव्यू है या जेएसडब्ल्यू में इंटरव्यू है, सारा क्वेश्चन के बारे में हमको बता दीजिए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। अगर आपको प्रैक्टिकल नॉलेज बनाना है, एक्सपीरियंस अच्छा बनाना है तो पहले से आपको तैयारी करना पड़ेगा। और जो जो गाइडलाइन, जो जो चीज़ मैं आप लोगों को देखने के लिए बोलूँगा वो आपको प्रैक्टिकल में जाके देखना पड़ेगा, चाहे आप हेल्पर हो या इलेक्ट्रीशियन हो या इंजीनियर हो। इसके बाद आ जाता है दोस्तों लैडल एरिया, जिसको हम लोग बोलते हैं। तो लैडल एरिया में आपको क्या मिलता है, लैडल में एक आपका स्लाइड गेट मिलता है। तो स्लाइड गेट काम किस तरह से करता है और इसका सिस्टम क्या है, जो जब आप प्रैक्टिकल में मिला के देखिएगा तो देखिएगा कि इसके लिए भी एक हाइड्रोलिक का छोटा सा मोटर है और उस मोटर कितना किलोवाट का है और इसमें जो सोलेनॉइड वाल्व है वो 24 वोल्ट का लगा हुआ है या 240 वोल्ट का लगा हुआ है। और इसके बाद ये जितना सारा मैं बताया ओवरऑल, इसमें आपको क्या-क्या देखना है कि सिंगल फेज है या टू फेज है या थ्री फेज है। और CCM में कुछ कुछ और भी जो पॉइंट होता है इसके बारे में भी छोटा-छोटा करके मैं बता दे रहा हूँ, जिसके बारे में आपको अच्छा से एक्सपीरियंस बना लेना है। और हमने ये जो पार्ट टू है, पार्ट टू में ये सब के बारे में एकदम क्लीन आप लोगों को बताऊंगा, क्योंकि मैं बहुत सारा फ्रेंड को ये रिक्वेस्ट किया हूँ और रिक्वेस्ट बोला भी हूँ कि थोड़ा सा इंतज़ार करिए वीडियो के लिए, किस तरह से आपको एकदम शुरुआत से एक्सपीरियंस बनेगा। तो जब आप फर्स्ट टाइम CCM में जाइएगा, ये जो पार्ट वन का वीडियो बनाकर आप लोगों को समझा रहा हूँ, ये सब गाइडलाइन जो है वो आपको अच्छा से फॉलो करना है। इसके बाद मैं आप लोगों को पार्ट टू के बारे में बताऊंगा। पार्ट टू में क्या-क्या आएगा कि एमसीडी, casting floor, casting, intermedia, ये जितना सारा पॉइंट है, mould oscillation, withdrawal entry, withdrawal exit, DRT, PCRT, ये सब के बारे में पार्ट टू में मैं आप लोगों को बताऊंगा। और इसके साथ और कुछ कुछ पॉइंट है जो बताऊंगा, वो होता है आपका पीआई, पीएम और आपका टीपीएम के बारे में। ऑलरेडी हमने जो ऑनलाइन क्लास कंटिन्यू दे रहे हैं, तो ऑनलाइन क्लास का जितना सारा स्टूडेंट है, आप एक एक पॉइंट के बारे में अगर आप क्वेश्चन पूछिएगा तो सबको पता हो गया है कि किस तरह से एक एक पॉइंट का जो क्वेश्चन होता है इसका आंसर किस तरह से देना है। जैसे ये जो पीआई, पीएम और टीपीएम के बारे में बताया हूँ, बहुत सारा फ्रेंड को अभी तक भी डाउट है और पता नहीं है। इसीलिए जब आप इंटरव्यू देने जाइएगा और आपसे ये क्वेश्चन पूछ देगा, आप बोल नहीं पाइएगा कि पीआई मतलब फिजिकली इंस्पेक्शन होता है और पीएम मतलब प्रिवेंटिव मेंटेनेंस होता है और टीपीएम मतलब टोटल प्रिवेंटिव मेंटेनेंस होता है। तो अगर आप प्रैक्टिकल में काम कर रहे हैं और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बनाना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, तभी आपका प्रैक्टिकल नॉलेज जो है वो अच्छा बनेगा, नहीं तो लाइफ टाइम बनना मुश्किल है। आज के वीडियो के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।